नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है dr tarun और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। दोस्तों, आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि सभी के घर में medicines आती हैं और medicines के पीछे जो नाम लिखे होते हैं उनको पहचान जाएंगे आप देख के कि Medicine किस मर्ज में काम आती है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैं medicines के सुफिक्स बताऊंगा कि उनके पीछे क्या चीज़ लगी हुई है जिसकी वजह से आप पहचानेंगे कि ये Medicine स्टेरॉयड है, ये एंटीबायोटिक है, ये पेन किलर है। ठीक है, तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं कुछ पिक्स लगाऊंगा और ये जो लास्ट का वर्ड है ये मैं आपको लिख के दूंगा जिससे कि आप आसानी से पहचान जाएंगे। तो सिंपल देखा जाए तो किसी भी Medicine के पीछे अगर विट लगा हुआ है, जैसे मल्टीविटामिन्स ये होते हैं जिसके पीछे विट लगा होता है, जैसे कि जिंकोविट, वॉलीविट, ठीक है, अगर ये सारी चीज़ें हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि ये Medicine मल्टीविटामिन है और ये ताकत देने का काम करती है, इसके अंदर विटामिन्स है और मिनरल्स वगैरह हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से नेक्स्ट है दोस्तों, इसके अंदर किसी भी Medicine के पीछे अगर सोन लगा हो, एस ओ एन ई, तो आपको समझ जाना चाहिए कि ये Medicine स्टेरॉयड है और ये एक तरह की टैबलेट्स होती हैं, इंजेक्शन्स होते हैं, कैप्सूल्स होते हैं और कई बार ये बॉडी को फुला भी देते हैं। स्टेरॉयड में जो कॉमन से स्टेरॉइड्स हैं इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा डेक्सामेथासोन, कोर्टिसोन और बीटामेथासोन। ठीक है, डेक्सामेथासोन बहुत ज़्यादा चलता है जिसको डेक्सोना के नाम से भी जानते हैं। डेक्सोना एक ब्रांड है और डेक्सामेथासोन जो इसका साल्ट है। ठीक है, तो ये जितने भी स्टेरॉयड हैं ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगे, बट ये आपको प्रिस्क्रिप्शन से ही लेने चाहिए। डॉक्टर ने आपको जैसे ही सजेस्ट किया है ये Medicine आपको वैसे ही यूज़ करनी चाहिए क्योंकि Medicine काफ़ी ख़तरनाक होती हैं और आने वाले समय में इनके बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं। खास करके लीवर और किडनी को ये डैमेज करते हैं, चेहरे पे इनसे सूजन भी आनी शुरू हो जाती है। तो किसी भी Medicine के पीछे आ, सोन लगा हुआ है तो आपको समझ जाना चाहिए कि ये Medicine स्टेरॉयड है। नेक्स्ट है दोस्तों, इसके अंदर अगर किसी भी Medicine के पीछे पाम लगा हुआ है तो ये एंटी एंजाइटी Medicine होती है। चिंता, घबराहट, बेचैनी जिन लोगों को होती है उनको ये Medicine सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है। जिन Medicine के पीछे पाम लगा होता है, जैसे क्लोनाज़ेपाम, लोरेजापाम, डाइजापाम, इससे पेशेंट को बहुत ज़्यादा आराम मिलता है, बहुत सुकून मिलता है, उनका माइंड रेस्ट करता है और उनकी जो एंजाइटी है, जो घबराहट है, वो कम हो जाती है। ये Medicine भी आपको प्रिस्क्रिप्शन से ही लेनी चाहिए और ये Medicine आपको किसी और भी नाम से मिल सकती है, जैसे पेट्रिल के नाम से आप काफ़ी सारे डॉक्टर लिखते हैं पेट्रिल के नाम से हैं। तो ये सारी जो आ, ये ब्रांड नेम होते हैं, लेकिन पेट्रिल के अंदर भी डाइजापाम साल्ट है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट जो कि है माइसिन। अगर किसी Medicine के पीछे माइसिन लगा हुआ है तो आपको समझ जाना चाहिए कि एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक्स क्या होते हैं आप सभी लोग जानते हैं, जो कि हमारी बॉडी के अंदर के बैक्टीरियल के इन्फेक्शन को ठीक करते हैं। वो चाहे हमारे लंग्स में हुआ हो, चाहे हमारे पेट में हुआ हो, हमारे इंटेस्टाइन में हुआ हो, तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करते हैं ये एंटीबायोटिक्स होती हैं, जैसे कि एजिथ्रोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, नियोमाइसिन और स्ट्रेप्टोमाइसिन। तो जितने भी ये माइसिन लगे हुए हैं आपको समझ जाना चाहिए कि ये Medicine एंटीबायोटिक है।
ठीक है, बहुत ही आसान है, कोई इतनी लंबी चौड़ी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। तो ढाई सौ एम जी में और पाँच सौ एम जी में दोनों में मिलती है। तो एजिथ्रोमाइसिन एक साल्ट होता है जो कि एंटीबायोटिक का काम करता है, जो कि कोरोना में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा है और बहुत सारे पेशेंट्स को ये दिया गया है 500 हंड्रेड एम जी में। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, जो कि आता है प्राजोल। तो ये प्राजोल के नाम से जैसे कि आप जानते हैं, ओम्प्राजोल एक मेडिसिन है, पेंट्रोपाजोल है, ओमेस्प्राजोल है, इसोप्राजोल है। तो इस तरह की जो medicine हैं ये सारी हमारी आती हैं जो कि हमें पेट के अंदर एसिडिटी बहुत ज़्यादा बनती है, तेजाब बनता है, तो ये उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होती हैं। सुबह में ये खाली पेट ये मेडिसिन दी जाती हैं। सबसे ज़्यादा मेडिसिन चलने वाली होती है दोस्तों इसमें pantop 40, जो कि सुबह के समय पेशेंट को खाली पेट दी जाती है। तो ये जहाँ पे मेडिसिन के पीछे प्राजोल लगा हुआ है तो आपको समझ जाना चाहिए कि पेट में एसिड ज़्यादा ना बने, एसिड के प्रोडक्शन को डिक्रीज़ करने के लिए ये मेडिसिन दी जाती है पेशेंट को। ठीक है, मोस्टली एलोपैथिक में यही मेडिसिन यूज़ की जाती है। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, जो कि है निडाजोल। निडाजोल के मीन्स ये है कि अगर लास्ट में किसी भी मेडिसिन के पीछे निडाजोल लगा हुआ है तो ये एंटी एमेबिक ये मेडिसिन है। मीन्स कि जिसको पेचिश लगी है, डिसेंट्री है, उसको दस्त लगे हुए हैं, पेट में मरोड़ के साथ उसको परेशानी है, या फिर पेट में उससे इन्फेक्शन हो गया, तो वहाँ पे ये मेडिसिन दी जाती है जिसके पीछे निडाजोल लगा हुआ है, जिसमें आता है मेटेंडाजोल, ओरिएंडाजोल, टिनिंडाजोल। ठीक है, ये सारी मेडिसिन जो हैं इन्फेक्शन के लिए हैं, जो कि पेट में इन्फेक्शन है और दस्तों में ये मेडिसिन दी जाती है जहाँ पे डायरिया की प्रॉब्लम होती है। नेक्स्ट है दोस्तों ओफ्लक्सासिन। ओफ्लक्सासिन अगर किसी भी मेडिसिन के पीछे लगा हुआ है तो आपको समझ जाना चाहिए ये एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन है, मीन्स कि हमारे शरीर के अंदर होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करेगी। इसमें एग्जाम्पल की हम बात करते हैं नॉरफ्लॉक्सासिन, सिप्रोफ्लॉक्सिन सबसे ज़्यादा चलने वाला साल्ट सिप्रोफ्लॉक्सिन है, और लिवोफ्लॉक्सिन, तो कई तरह की मेडिसिन है। ये आपको सिफ्लॉक्स 500 के नाम से भी आपको मिल जाएगी, जिसके अंदर सिप्रोफ्लॉक्सिन 500 mg में आता है। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, इसके अंदर आता है एजोल। एजोल आता है एंटी फंगल। अगर किसी भी मेडिसिन के पीछे एजोल लगा हुआ है तो आपको समझ जाना चाहिए कि ये मेडिसिन एंटी फंगल है, जैसे कि कीटाकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल, इकानाजोल, माइकोनाजोल। तो ये जितने भी जोल वाली मेडिसिन आपको समझ जाना चाहिए कि ये एंटी फंगल मेडिसिन है, वो आपकी बॉडी के अंदर कहीं पे भी फंगल इन्फेक्शन हो गया है, रिंग वॉर्म हो गया तो वहाँ पे ये medicine दी जाती हैं। जैसे न्यू फोर्स सबसे प्रचलित मेडिसिन न्यू फोर्स डेढ़ सौ में आती है, टू हंड्रेड में आती है, तो न्यू फोर्स के अंदर भी देखते हैं तो आपको मिलेगा फ्लूकोनाजोल साल्ट उसके अंदर मिलता है। जैसे कीटाकोनाजोल है, ये भी एक एंटी फंगल मेडिसिन, ये काफ़ी सारे शैम्पूज़ में यूज़ की जाती है। आपके पास कोई anti dandruff anti fungal shampoo है, आप उसमें देखेंगे कि कीटाकोनाजोल आपको टू परसेंट या वन परसेंट में आपको वहाँ पे मिलेगा। इसके साथ जैसे कि आपने देखा होगा काफ़ी रिंग वॉर्म के लिए काफ़ी प्रचलित मेडिसिन इट्राकोनाजोल चलती है, ठीक है, तो वो भी सारी जो है एंटी फंगल medicines हैं। डॉक्टर ने आपको एंटी फंगल medicines दी हैं आपका फंगल इन्फेक्शन ठीक करने के लिए। तो और भी कई तरह की medicines हैं जिसके पीछे देख के आप आसानी से पहचान सकते हैं कि डॉक्टर ने आपको मेडिसिन किस लिए दी है। आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इसके लिए जरूर बनाऊंगा इसका सेकंड पार्ट। आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.